नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज के इस सेशन में हम लोग उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स पढ़ने जा रहे हैं, दिसंबर माह का। और ये आपकी आने वाली परीक्षा, चाहे वो पीसीएस की हो चाहे समीक्षा अधिकारी, दोनों के लिए ही बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो करंट अफेयर्स पूछा जाता है वो रिसेंट से सबसे ज़्यादा पूछे जाने की संभावना रहती है। तो इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से देखिएगा और इसमें जो तथ्य मैं आपको बताऊंगा कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या आपसे पूछा जा सकता है, उस पर भी गौर फरमाइएगा, उसको नोट कर लीजिएगा। या वीडियो को ही अगर आप दो बार देख लेंगे तो आपको सारे फैक्ट्स याद हो जाएंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। चलिए शुरुआत करते हैं। आपको मैं बता दूं कि हमारी समीक्षा अधिकारी परीक्षा के लिए जो प्रिंटेड फॉर्म में टेस्ट सीरीज है, बुक के फॉर्म में, प्रिंटेड बुक के फॉर्म में, बस वो एक से दो दिन में मार्केट में आ जाएगी। उसकी तैयारी सारी पूर्ण हो चुकी है। और थोड़ा सा जो लेट होने का कारण ये है क्योंकि हमने इसमें करंट अफेयर्स जो है पूरा इकतीस दिसंबर तक का कंपाइलेशन करके ही दिया है। बाकी आप लोग भी जानते हैं मार्केट में बहुत सारी ऐसी टेस्ट सीरीज हैं, बुक्स हैं जो दो महीने पहले नवंबर में भी आ गई थी, अक्टूबर में कुछ आ गई थी, तो उनमें क्या है करंट अफेयर्स जो है रिसेंट का नहीं दिया गया है। यहाँ पर जो है बिल्कुल आयोग का ही पैटर्न फॉलो किया गया है। जैसे आयोग आखिरी के छः महीने पे सबसे ज़्यादा फोकस करता है करंट अफेयर्स पे, उसी तरह से अगर आप इस टेस्ट को देखेंगे, एक तो सारे ही प्रश्न, चाहे वो जीएस के हों, चाहे करंट अफेयर्स के हों, चाहे हिंदी के हों, उनका एक स्तर है। अगर आप जब इन प्रश्न पत्रों को लगाएंगे तो आपको लगेगा कि आप वास्तविक परीक्षा दे रहे हैं। हमने यहाँ पर लिखा भी है कि बिल्कुल वास्तविक अगर आपको अनुभव लेना है, जैसे परीक्षा हॉल में एग्ज़ाम दिए देते हैं आप, वैसा ही आपको अनुभव होगा। खट्टे मीठे अनुभव होंगे, यानी कुछ कठिन प्रश्न होंगे, कुछ आसान प्रश्न होंगे, कुछ मॉडरेट प्रश्न होंगे, सब तरह का एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन जो है आपको इस जो है पूरी टेस्ट सीरीज में देखने को मिलेगा। दस टेस्ट इसमें है और छह सौ पन्ने के आसपास की ये किताब है। इससे आप समझ सकते हैं कि हमने व्याख्या कितनी ज़बरदस्त दी है। और उस पर भी सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे सारे प्रश्न जो है वो बाईलिंगुअल हैं। मार्केट में मैक्सिमम जो है जो टेस्ट हैं उनमें अधिकांश जो है बाईलिंगुअल नहीं है, कुछ ही जो है स्टैंडर्ड टेस्ट हैं जो बाईलिंगुअल हैं। यहाँ पर हमने बाईलिंगुअल किया है, हो सकता है उसकी वजह से नंबर ऑफ पेजेस बढ़ गए हों, लेकिन दोनों ही मीडियम के विद्यार्थी, चाहे वो इंग्लिश मीडियम के हों चाहे हिंदी मीडियम के हों, उनके लिए बहुत ही आसानी हो गई है इसकी वजह से। और सबसे बड़ी विशेषता इसकी यह है कि आरओ के ठीक बाद पीसीएस का पेपर लगा हुआ है डेढ़ से दो महीने बाद, तो जो इसको पढ़ेगा, तैयार करेगा, वो पीसीएस में भी इसका फल पाएगा। यानी इसमें जो जीएस है वो तो पीसीएस में सेम आनी ही आनी है, बाकी हिंदी है और रीजनिंग मैथ वगैरह जो है वो आपके पीसीएस के सीसैट में आनी है। यानी अगर आप इसको लेते हैं तो आपके ये दोनों एग्ज़ाम को अच्छे से कवर करेगा।
और जैसे कुछ लोग सोचते हैं ना कि आ, कोई ऐसी चीज़ ली जाए जो बहुत ड्यूरेबल हो और दो चार एग्ज़ाम को टारगेट करके बनाएंगे, तो निश्चित रूप से हमने पीसीएस को भी इसमें टारगेट किया है। थोड़ा सा लेट होने की जो वजह है उसमें एक मुख्य बात ये भी है कि हमने पीसीएस को भी इसमें टारगेट किया है। और आप प्रश्नों का स्तर देखेंगे तो खुद में आप समझ जाएंगे और व्याख्या इतनी पर्याप्त है कि आपको मज़ा आ जाएगा रिवीजन करके जो है पूरे सिलेबस का पूरा आपको लगेगा कि हाँ रिवीजन हो गया है। और उन्हीं एरियाज से सबसे ज़्यादा प्रश्न मिलेंगे जिससे आयोग पूछता है, तो बिल्कुल आपको वास्तविक परीक्षा जैसा अनुभव होने वाला है। ये जो है बहुत जल्द ही Flipkart पर भी जो है अपडेट हो जाएगी। उसका लिंक इसी वीडियो के, आप अगर दो तीन बार इस वीडियो को देखेंगे या जिस दिन भी वो Flipkart पर अपडेट हो जाएगी तुरंत उसका लिंक जो है फर्स्ट कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में उसका यहाँ पर इंक्लूड कर दिया जाएगा। साथ में आपको अगर इसके बारे में कुछ भी पूछना है कि आपके शहर में कैसे मिलेगी, कहाँ पर मिलेगी, तो ये दो नंबर है हमारे WhatsApp पे, आप इस पर जो है संपर्क कर लीजिए, आपको बता दिया जाएगा। और धैर्य रखिए, सभी तक पहुंचेगी और समय से पहुंचेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा जो लोग ऑनलाइन टेस्ट में इंटरेस्टेड हैं, ऐप पर टेस्ट देना चाहते हैं, तो हमारी बेहतरीन टेस्ट श्रृंखला उसके लिए भी अवेलेबल है। कुल सैंतालीस टेस्ट हैं इसमें, विषयवार भी टेस्ट है, फुल टेस्ट भी है, करंट अफेयर्स के टेस्ट भी हैं, इंडिविजुअल टॉपिक वाइज भी टेस्ट हैं। इस तरह से कुल सैंतालीस टेस्ट हैं और ये जो है रिवीजन के लिए बेहतरीन जो है चीज़ है। कम समय में आप अधिक से अधिक जो है कर पाएंगे। ऐप पर आप टेस्ट दीजिए, आपका स्कोर भी पता चल जाएगा माइनस मार्किंग के साथ में। उसके अलावा आपको सॉल्व की हुई पीडीएफ भी ऐप के माध्यम से मिल जाएगी, जिसको आप चाहे तो प्रिंट करा के पढ़ लीजिए या आप जो है जल्दी जल्दी मोबाइल में या टैब में या लैपटॉप पे जैसे भी आप देखते हो उसको वहाँ पर रिवाइज़ कर सकेंगे। इसके बारे में जो जो आपको जानकारी चाहिए वो इन्हीं दो नंबरों पर आप आरओ टेस्ट लिखकर भेज दीजिए, आपको जानकारी जो है दे दी जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की। सबसे पहला आज का हमारा फैक्ट है वो सोनभद्र ज़िले से है। सोनभद्र जो है एक तो खान और मतलब खनन के लिए बहुत ही फेमस है। वहाँ पर जो है बहुत ही रिच मिनरल रिसोर्सेज होते हैं, इसके लिए फेमस है। उसके अलावा सर्वाधिक जो है स्टेट से बॉर्डर बनाने वाला ज़िला है। उसके अलावा अपने प्राकृतिक सौंदर्य के लिए भी बहुत ही फेमस है। तो प्राकृतिक सौंदर्य के लिए फेमस है, इसलिए इसको इको पर्यटन के केंद्र के रूप में स्थापित करने का या विकसित करने का जो है सरकार ने फैसला लिया है। और इसका फैसला इसलिए भी लिया गया कि अभी हाल ही में यहाँ पर एक सौ चालीस सॉरी चौदह सौ मिलियन वर्ष पुराना जो है जीवाश्म खोजा गया है। और ये जीवाश्म जो है यहाँ के जो सलखन में स्थित फॉसिल फॉर्म है उसमें फॉसिल पार्क में खोजा गया है। तो ये फैक्ट आपसे पूछा जा सकता है। बाकी इसके पास में जो है कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य है और उसके कारण रेंज में लगभग पच्चीस हज़ार के क्षेत्र में ये जो है कैमूर फैला हुआ है। तो इसको इको पर्यटन केंद्र बनाने के लिए सरकार ने सारी तैयारियां शुरू कर दी हैं। आगे बढ़ते हैं, कई बार ये चीज़ बता चुके हैं, इस साल की शुरुआत से ही चल रहा है कि ललितपुर में एक बड़ा फार्मा पार्क बनेगा और वो उत्तर प्रदेश का सबसे पहला सबसे बड़ा फार्मा पार्क होगा और इसको एक स्पेशल नाम दिया गया है बल्क ड्रग पार्क, क्योंकि बाकी जगह भी अप्रूव हुए हैं लेकिन ये ललितपुर में विशेषकर बुंदेलखंड को जो है औद्योगिक क्षेत्र में कन्वर्ट करने के लिए बनाया जा रहा है, इसीलिए इसका नाम बल्क ड्रग फार्म जो है रखा गया है। तो फेज वन में जो है यूपी सीडा डिटेल्ड मास्टर प्लान और प्रोजेक्ट तैयार करने के लिए उसने कंसल्टेंसी फर्म को ये कार्य आवंटित कर दिया गया है और ये पांच गांवों में चौदह सौ बहत्तर एकड़ पर जो है बल्क ड्रग फार्म बनाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश के जो आठ आकांक्षी जिले हैं उसमें एक लाख करोड़ निवेश का सरकार ने फैसला लिया है, यानी बहुत भारी भरकम निवेश का फैसला किया गया है। और इसमें आप मोस्टली देखेंगे जो है सारे पिछड़े जिले हैं जहां पर जो है अब तक विकास कार्य कम हुए थे, जैसे सोनभद्र, चंदौली, चित्रकूट, सिद्धार्थनगर, बहराइच, फतेहपुर, श्रावस्ती और बलरामपुर है। ये आठ आकांक्षी जिलों में एक लाख करोड़ रुपए का और उनसे बहुत सारी परियोजनाएं हैं। सोनभद्र पर विशेष फोकस है, जैसा अभी हमने पीछे भी देखा जो है, तो ये जो है थोड़ा सा याद रखिएगा। इसमें आपसे क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो कितने का निवेश किए जाने का फैसला किया गया है, ये जो है सबसे बड़ा क्वेश्चन है। लीड्स सर्वे रिपोर्ट आई है, पहले तो लीड्स का फुल फॉर्म जानिए, logistic ease across different states. इस सर्वे रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश को लगातार दूसरे वर्ष अचीवर्स प्रदेश की सूची में शामिल किया गया है। तो ये उत्तर प्रदेश के लिए एक जो है क्या है, एक उपलब्धि है, बड़ी उपलब्धि है। रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश को लैंड लॉक राज्यों में, क्योंकि उत्तर प्रदेश चारों तरफ क्या है, लैंड से ही घिरा हुआ है, इसके चारों तरफ कोई समुद्र तो है नहीं, तो लैंड लॉक राज्यों की श्रेणी में अचीवर्स घोषित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र का जो है, अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र कौन सा, पेरू में जो स्थित है, उसका एक रीजनल सेंटर खोलने का अनाउंसमेंट इस साल शुरुआत में ही हुआ था, तो मतलब 2023 में। अब उसको जो है ग्राउंड पे उतारा जा रहा है। तो आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये रीजनल सेंटर जो है टोमेटो सॉरी पोटैटो रिसर्च का, इंटरनेशनल पोटैटो रिसर्च पेरू का कहाँ पर खुल रहा है, तो ये साउथ एशिया रीजनल सेंटर जो है आगरा में स्थापित होगा, जिसके लिए कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट है, राजधानी लखनऊ में देश की पहली एआई सिटी विकसित की जाएगी। अभी तक एआई को लेके बहुत ज़्यादा काम चल रहा है, अब ये फैसला किया गया है कि एआई सिटी बना दी में जो है लखनऊ सिटी, लखनऊ में बनाई जाएगी और ये देश की पहली एआई सिटी होगी। बाकी इससे संबंधित बहुत सारी चीज़ें हैं, आप जो है वीडियो को पॉज करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। लेकिन जो है जो परीक्षा में आपके पूछे योग्य प्रश्न यही है कि कौन सा शहर है, तो आपको बताना होगा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एआई सिटी खुलेगा।
आगे बढ़ते हैं, लखनऊ और गोरखपुर में राज्य टीबी डिमांड प्रशिक्षण प्रदर्शन केंद्र खुलेंगे। यहाँ पर क्या होता है, टीबी के लिए, टीबी मतलब बीमारी जो टीबी होती है, ट्यूबरक्लोसिस, क्षय रोग, उसके जो है इस तरह का एक सेंटर आगरा में भी है जिसको एसटीडीसी कहते हैं। एकमात्र केंद्र आगरा में पहले से ही स्थापित है, इसको भी याद रखिएगा, जीके के हिसाब से जो है महत्वपूर्ण है। और इसको जो है इंग्लिश में एसटीडीसी कहते हैं, स्टेट ट्यूबरक्लोसिस डिमॉन्स्ट्रेशन सेंटर। यहाँ पर टीबी के बारे में पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, बहुत सारी रिसर्च की जाती है। तो मतलब ये एक तरह का टीबी के लिए सेंटर ऑफ एक्सलेंस होता है जो अब लखनऊ और गोरखपुर में खुलने जा रहा है, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन जो है एक कोर्स शुरू करने जा रहा है, जो खुद का नया कोर्स होगा। ये प्रदेश पहली संस्था है प्रदेश की जिसे राष्ट्रीय व्यावसायिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण परिषद नई दिल्ली ने ये अधिकार दिया है कि ये अपना खुद का एक कोर्स स्थापित या शुरू करे। अगला, बीते वर्ष पूर्वी उत्तर प्रदेश में जियो रहा प्रथम। तो अभी जो है एक टेलीकॉम का सर्वे हुआ था, उसकी रिपोर्ट आई है, उसने बताया है कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में हाई स्पीड नेटवर्क के मामले में और निर्बाध कनेक्टिविटी व सबसे सस्ते फ़ोन की सहज उपलब्धता की वजह से जियो को वर्ष 2023 में नंबर एक टेलीकॉम ऑपरेटर घोषित किया गया है। आगे, गोल्फर अनूप ने दो विश्व रिकॉर्ड बनाए। गोल्फर अनूप जो है ये उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं, तो पहले इनको जान लीजिए कहाँ से हैं ये। ये अमरोहा के गोल्फर हैं अनूप सिंह। इन्होंने दो विश्व रिकॉर्ड बनाकर प्रदेश का नाम रोशन किया है। उन्होंने गोल्फ की गेंद को क्लब यानी गोल्फ स्टिक पर उछालते हुए सबसे अधिक दूरी और सबसे अधिक समय तक रखने का दो तरह का रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट है, आप जान ही रहे हैं अयोध्या में भगवान श्री राम का जो है एक भव्य मंदिर बन रहा है, तो उसके लिए 400 किलो का एक ताला बनाया था एक शिल्पी ने, उनका निधन हो गया है, इसी वजह से जो है ये चर्चा में आ गया है। तो बेसिकली प्रश्न ये है कि ये शिल्पी कहाँ के थे, तो ये अयोध्या के श्री राम मंदिर परिसर में रखने के लिए सबसे बड़े 400 किलो ताला बनाने वाले अलीगढ़ के, क्योंकि अलीगढ़ के ताले मशहूर हैं, वहाँ के ये शिल्पी थे सत्य प्रकाश शर्मा, इनका हाल ही में निधन हो गया है। पर्यटकों को मथुरा व आगरा के बीच हेलीकॉप्टर सेवा के माध्यम से दर्शन की सुविधा शुरू कर दी गई है। 25 दिसंबर से ये सुविधा शुरुआत हो गई है। ये पीपीपी मोड पर इनका संचालन किया जाएगा और इसका जो संचालन करेगी वो कंपनी का नाम भी यहाँ पर लिखा है, जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में बिजली उत्पादन 10% बढ़ा। ये जो है महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर एक नई इकाई शुरू हो गई है बिजली प्रोडक्शन की, ओबरा सी टू 660 इंटू टू मेगावाट की जो है ये इकाई है। इसका पावर प्लांट जो है पूरी क्षमता से बिजली का उत्पादन शुरू कर दिया है। इसी वजह से उत्तर प्रदेश में बिजली का उत्पादन 10 परसेंट बढ़ गया है। पीक आवर्स में अब रिकॉर्ड क्या बना है जो आपसे पूछा जा सकता है, पीक आवर्स में सबसे अधिक बिजली की आपूर्ति करने वाला उत्तर प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है। आगे बढ़ते हैं, महाकुंभ से पहले गंगा एक्सप्रेसवे का शुभारंभ। तो महाकुंभ जो है आने वाला है, शुरुआत होने ही वाली है। उसके पहले सरकार ने एक लक्ष्य तय किया है कि गंगा एक्सप्रेसवे का शुभारंभ कर देंगे। आप जानते हैं गंगा एक्सप्रेसवे पूरे भारत का जो है दूसरे नंबर का सबसे बड़ा लिंक एक्सप्रेसवे जो है है। इसकी प्रस्तावित लंबाई जो है पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर है और इससे पहले मतलब वन नंबर पे कौन आता है, मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे। ये जो है सबसे ज़्यादा लंबाई वाला है, जिसकी लंबाई से ज़्यादा होगी, सेकेंड नंबर पर ये हो जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक एक्सप्रेस वे वाला राज्य बन ही गया है। यहाँ पर छः एक्सप्रेस वे अब संचालित हो जाएंगे और सातवां जो है निर्म-, सात निर्माणाधीन है। गंगा एक्सप्रेसवे के संचालन के साथ देश के शीर्ष दस एक्सप्रेसवे में से पाँच उत्तर प्रदेश में होंगे और अभी वर्तमान में इनकी संख्या चार है। अगला एक कैबिनेट का निर्णय है, अधिवक्ता कल्याण कोष जो होता है, निधि, तिथि लिखा गलत है, ये निधि होना चाहिए, कार्पस फंड जिसे कहते हैं। तो मंत्रिपरिषद ने अधिवक्ता कल्याण निधि को बढ़ाकर 500 करोड़ किए जाने का प्रस्ताव कर दिया गया है। इससे वर्तमान में अधिवक्ताओं की मृत्यु के पश्चात उनके विधिक वारिसों आश्रितों को आर्थिक सहायता के रूप में 5 लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। नल कनेक्शन देने के मामले में राष्ट्रीय औसत से आगे है उत्तर प्रदेश। 2023 की जब शुरुआत हुई थी तो उत्तर प्रदेश जो है जल जीवन मिशन में जो है बहुत पीछे था, बारहवें और नंबर पे था, अब जो है पहले नंबर पे आ गया है। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश ने बयालीस दशमलव दो परसेंट ग्रामीण परिवारों तक नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य पूरा कर लिया है, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर देश में बहत्तर परसेंट नल कनेक्शन दिए गए हैं। इस लक्ष्य को हासिल करने वाला उत्तर प्रदेश अकेला राज्य है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के सत्तावन जिलों में साइबर थाने खोले जाएंगे। अभी हाल ही में कैबिनेट ने निर्णय लिया है कि सत्तावन जिलों में खोले जाएंगे और इसका जो प्रभा प्रभारी होगा वो एसएसपी होंगे वहाँ के। उज्ज्वला योजना की दस करोड़वीं लाभार्थी के घर अभी हाल ही में प्रधानमंत्री जी गए थे, तो ये चर्चा में आ गया, तो आपसे पूछा भी जा सकता है। और ये दस करोड़वीं लाभार्थी कौन है? ये अयोध्या की निवासी हैं मीरा मांझी। इनके घर प्रधानमंत्री गए थे, वहाँ शायद जो है भोजन वोजन या अल्पाहार वगैरह किया था, काफ़ी जो है फेमस हुआ था। और प्रधानमंत्री जी ने खुद अपने ट्विटर पे, एक्स पे जो है लिखा था कि भगवान श्री राम की नगरी में बहन मीरा मांझी के घर जाने का अनुभव अविस्मरणीय बन गया है। आगे बढ़ते हैं, चार लेन मार्ग से जुड़ेंगे प्रभु प्रमुख इको पर्यटन स्थल। जितने भी इको पर्यटन केंद्र हैं उत्तर प्रदेश में, जैसे कि दुधवा नेशनल पार्क है, फिर पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, तो इस तरह के इनको सभी को फोर लेन से आपस में कनेक्ट किया जाएगा। इस क्यों? क्योंकि जब कोई घूमने निकले, पर्यटन की दृष्टि से निकले, तो आसानी से सारे इको केंद्रों को एक दूसरे से कनेक्ट होने पर वो सब जगह जा सकेगा। तो पहले चरण में दुधवा नेशनल पार्क, करतनिया घाट, वन्यजीव विहार व पीलीभीत टाइगर रिजर्व की प्रमुख सड़कों को इसके लिए चिन्हित किया गया है। अगला हमारा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर पूछा जाएगा तो प्रश्न ये जरूर आएगा। वृंदावन में देश का पहला बालिका सैन्य विश्वविद्यालय खोला गया। हालांकि ऐसे सैन्य विश्वविद्यालय पहले से थे जहां बालक बालिका दोनों पढ़ते थे, लेकिन ये पूर्ण रूप से बालिकाओं का ही पहला सैन्य विद्यालय है जो केवल और केवल बालिकाओं को जो है समर्पित है। तो इसका नाम भी दिया गया है संविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल, ये ध्यान रखिएगा। और ये कहाँ पर है? वृंदावन में है। श्री राम मंदिर में नौ देशों का समय बताने वाली घड़ी जो है एक सब्जी विक्रेता ने बनाई है। तो इस समय श्री राम मंदिर से जुड़े हुए जितने भी कोई रिकॉर्ड है या कोई विशेषता है वो सभी चर्चा में है। तो निश्चित रूप से एक सब्जी विक्रेता हैं अनिल साहू जी, उन्होंने एक ऐसी घड़ी बनाई है जो रूस, दुबई, जापान, सिंगापुर, चीन, मैक्सिको, अमेरिका और कनाडा मतलब सहित सात देशों का समय बताएगी। इसे श्री राम मंदिर परिसर में लगाया जाएगा। उन्नाव में हाईवे विलेज बनेगा। हाईवे विलेज का मतलब है कि आप हाईवे से गुजर रहे हैं तो आपको रेस्ट करने के लिए गांव जैसा विलेज मिलेगा, वहाँ पर खाने पीने की भी व्यवस्था होगी, ढाबा इत्यादि होंगे, ट्रक वाले हैं तो ट्रक भी रोक सकते हैं, बाकी किसी की गाड़ी ख़राब हो गई तो गाड़ी बनवा सकते हैं। तो इसी को जो है पूरा एक मतलब एक पर्यटन के रूप में विकसित करने के लिए उन्नाव में हाईवे विलेज बनाए जाएंगे। और ये एक्सप्रेसवे के 31 किलोमीटर यानी ग्रीनफील्ड सेक्शन पर दोनों तरफ बनाए जाएंगे। वर्ष 2027 तक उत्तर प्रदेश बाल श्रम से मुक्त हो जाएगा। अब इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल पढ़ने की जरूरत नहीं है, यही आपका प्रश्न है। अगर प्रश्न आया तो यही पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने ये कब तक का लक्ष्य निर्धारित किया गया किया है कि उत्तर प्रदेश बाल श्रम से मुक्त हो जाएगा, तो 27 तक आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, काशी में किया एआई टूल का पहली बार प्रयोग। अभी हाल ही में इसकी चर्चा प्रधानमंत्री जी ने अपने भाषण में भी की थी कि वो हिंदी में भाषण दे रहे थे और एआई की मदद से तमिल संगमम जो वहाँ पर जो है हुआ था उसमें एआई टूल एक वहाँ पर प्रयोग किया गया पहली बार, जिसका नाम था भाषणी। इसने जो है पहली बार जो है भाषा का अनुवाद किया रियल टाइम, मतलब एक तरफ प्रधानमंत्री भाषण दे रहे थे, दूसरी तरफ जो है तमिल में जो है उसको भाषण का अनुवाद भी चल रहा था। बंदो वंदे भारत, नमो व अमृत भारत, ये सभी ट्रेनों का मतलब केंद्र उत्तर प्रदेश बन गया, यानी उत्तर प्रदेश का ऐसा राज्य बन गया जहां पर ये तीनों तरह की विशिष्ट ट्रेनें चल रही हैं। अभी तीस दिसंबर को ही प्रधानमंत्री जी ने इसका उद्घाटन किया है अयोध्या से। तो तेज रफ्तार सेवा देने वाली वंदे भारत, नमो भारत व अमृत भारत एक्सप्रेस वाला उत्तर प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है। उत्तर प्रदेश देश की कारपोरेट सेक्टर की ट्रेन तेजस एक्सप्रेस को चलाने वाला भी पहला राज्य बना था, ये भी जो है उल्लेखनीय बिंदु है। नेक्स्ट है, लखनऊ को पांच जिलों से जोड़ेगा दो सौ किलो पचास किलोमीटर लंबा विज्ञान पथ। आपसे पूछा जा सकता है कि विज्ञान पथ जो है किन किन शहरों के बीच बन रहा है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। प्रदेश सरकार ने लखनऊ को उसके आसपास के पाँच जिलों से जोड़ने के लिए छः लेन चौड़े और 250 किलोमीटर लंबे विज्ञान पथ के निर्णय का निर्माण का निर्णय लिया है। विज्ञान पथ के जरिए प्रदेश की राजधानी को इसके उत्तर में हरदोई, अब जिले समझ लीजिए कौन कौन से हैं, हरदोई, फिर सीतापुर, पूर्व में बाराबंकी, दक्षिण में रायबरेली और पश्चिम में उन्नाव जिले से जोड़ दिया जाएगा। इसकी लंबाई भी पूछी जा सकती है, कितना लंबा होगा विज्ञान पथ, ढाई सौ किलोमीटर। नेक्स्ट है ग्रीन हाइड्रोजन नीति। जल्दी ही प्रदेश सरकार ग्रीन हाइड्रोजन नीति उत्तर प्रदेश में लाने वाली है। ग्रीन हाइड्रोजन नीति के तहत वर्ष 2030 तक one M M T P A यानी मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष स्वच्छ ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट है उत्कृष्ट साहित्यकार को तीर्थंकर ऋषभदेव सम्मान दिया गया। अब ये जो है पूछा जा सकता है, तो जैन धर्म, संस्कृति, परंपरा, साहित्य व दर्शन समेत अनेक क्षेत्रों में काम करने वाले वरिष्ठ साहित्यकारों को जैन विद्या शोध संस्थान की तरफ से पुरस्कृत किया जाएगा। सम्मान व पुरस्कार राशि कितनी है, तो तीर्थंकर ऋषभ ऋषभदेव सम्मान जो है एक लाख की है, फिर तीर्थंकर महावीर अहिंसा सम्मान इक्यावन हज़ार की है। इतना डिटेल आपसे नहीं पूछा जाएगा, ये केवल जो है सामान्य जानकारी के लिए है। लखनऊ विश्वविद्यालय को भी हाल ही में कई सारी उपलब्धियां मिली हैं, एक तो रैंकिंग के कारण, तो कौन-कौन सी उपलब्धियां हैं 2023 में 103 साल के इतिहास में पहली बार 2002 में में नैक से ए प्लस ग्रेड मिलने से एक साल बाद ही यूजीसी से उत्तर प्रदेश में श्रेणी वन का विश्वविद्यालय जो है इनको बनाया गया। ये 2022 था, सॉरी 2023 में जो है श्रेणी वन का विद्या विश्वविद्यालय क्लास ए का बन गया है। फिर मिशन चंद्रयान तीन में लखनऊ विश्वविद्यालय की पूर्व छात्रा रीति करियल की अहम भूमिका थी, जिसके कारण जो है वो काफ़ी चर्चा में थी। चौदहवां अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के साथ, चौदह अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के साथ इसके एमओयू साइन हुए हैं 2023 में। विनिंग पॉइंट और ड्यूल सिगरी प्रोग्राम को मंजूरी मिली है। नए पीएचडी ऑर्डिनेंस में शोधार्थियों की सुविधाओं का प्रस्ताव हुआ है। इसी तरह से बहुत सारे जो है उपलब्धियां हैं, जिसमें से मुख्य रूप से जो है वो श्रेणी वन विश्वविद्यालय का जो दर्जा मिला है, ये आपसे पूछे जाने योग्य सवाल है। ओबरा की 660 मेगावाट की नई इकाई पूरी तरह से पूरी क्षमता से उत्पादन शुरू हो गया। इसको भी हम लोगों ने पीछे भी देखा था। तो हाल ही में ओबरा तापीय विद्युत गृह की 660 मेगावाट की पहली इकाई ने पूरी क्षमता के साथ उत्पादन शुरू कर दिया है। इस प्लांट के पूर्ण रूप से शुरू होने से उत्तर प्रदेश की कुल विद्युत क्षमता में 10 परसेंट की वृद्धि हो गई है। नेक्स्ट है, सती प्रथा पर केंद्रित उपन्यास मुझे पहचानो। अब इस तरह का अगर यूपी से जुड़ा है कोई व्यक्ति, लेखक जिसने लिखा है, तो उसका नाम पूछा जा सकता है। तो सुल्तानपुर के राम सजीवन प्रसाद उर्फ संजीव को साहित्य लेखन के क्षेत्र में देश के दूसरे सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार साहित्य अकादमी से नवाजा जाएगा। संजीव को यह पुरस्कार सती प्रथा पर केंद्रित इनकी सौ पृष्ठों के उपन्यास मुझे पहचानो के लिए दिया जाएगा। उसके अलावा इनकी बहुत सारी और कृतियां हैं जिनको जरूरी नहीं कि आप याद रखें। मुख्य रूप से जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिलेगा इनको, ये बड़ी बात है। और इनका उपन्यास का नाम जो है मुझे पहचानो है, जो कि सती प्रथा पर आधारित है। अगला है, उत्तर प्रदेश सरकार जो है इजराइल की मदद करने के लिए, क्योंकि इजराइल का जो है एक बड़ा पार्टनर है भारत, तो भारत में उत्तर प्रदेश भी है, दस हज़ार श्रमिकों को, निर्माण श्रमिकों को वहाँ भेजेगा, क्योंकि अभी युद्ध के कारण वहाँ पर काफ़ी बर्बादी हुई है, तो उसके लिए दस हज़ार कर्मचारियों को जो है भेजा जा रहा है, सॉरी निर्माण श्रमिकों को। तो ये जो है चर्चा में है इस समय। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश सरकार को केंद्रांश यानी केंद्र सरकार से तेरह हज़ार अट्ठासी करोड़ रुपए दिए जाएंगे, जिसकी अभी घोषणा की गई है। केंद्र सरकार ने अभी हाल ही में राज्यों को अतिरिक्त कर के रूप में बहत्तर हज़ार नौ सौ इकसठ दशमलव दो एक करोड़ रुपए की धनराशि जारी की है। इसी में जो है उत्तर प्रदेश को कितना मिला है, तेरह हज़ार अट्ठासी दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए मिला है। अगला, सॉफ्टवेयर पार्क्स और आईटी हब से संबंधित कुछ तथ्य हैं, याद रख लीजिए, इस तरह के प्रश्न खूब आते हैं। नोएडा, मेरठ, लखनऊ, कानपुर और प्रयागराज में पांच software technology parks of India क्रियाशील हो चुके हैं। आगरा, वाराणसी, बरेली और गोरखपुर में चार सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क निर्माणाधीन हैं। इसके बाद नोएडा स्थित सीडैक सेंटर में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की गई है। सॉफ्टवेयर निर्यात में उत्तर प्रदेश छठे पायदान पे, किस नंबर पे है? सिक्स्थ प्लेस पे है, ये ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश में आईटी सेक्टर की प्रमुख कंपनियां जैसे Paytm, TCS, HCL, Microsoft, MQ, Adobe, Wipro, Infosys आदि जो है हैं। अभी जानते हैं आप जो है ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई थी, फिर जो है यहाँ पर ट्रेड फेयर हुआ था, इंटरनेशनल ट्रेड शो हुआ था, उसी वजह से जो है ये सारी कंपनियां निवेश कर रही हैं। लखनऊ में एमओसी एयरपोर्ट के पास 40 एकड़ की ज़मीन पर भारत का सबसे बड़ा आईटी हब बनेगा। इसमें आईटी पार्क, बिजनेस पार्क और अंतर्राष्ट्रीय इंक्यूबेशन फैसिलिटी सेंटर भी होंगे। और कानपुर को ड्रोन और रोबोटिक्स मैन्युफैक्चरिंग हॉटस्पॉट के रूप में विकसित करने की योजना है। तो ये सब थोड़ा थोड़ा संक्षिप्त फॉर्म में है, लेकिन ये सब आपके पूछे जाने योग्य क्वेश्चन है। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड सोखकर बनाया जा सकेगा पेंट, और ये काम किया है उत्तर प्रदेश के जो है कानपुर स्थित हरकोट बटलर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के छात्रों ने, वहाँ के जो वैज्ञानिकों ने, इन्होंने पेंट से एक ऐसी तकनीक विकसित की है जिसमें से डाई आइसोसाइनाइड के बजाय हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग होगा और इस नवाचार के लिए या नवोन्मेष के से पेंट में मौजूद घातक रसायन दूर हो जाएगा और ये पर्यावरण हितैषी भी हो जाएगा। मतलब पेंट वैसे भी खतरनाक होता है वातावरण के लिहाज से। संस्कृत में ऑक्सफोर्ड का शब्दकोश ये बनाया है उत्तर प्रदेश के संस्कृत संस्थानम ने। तो उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम ने ये बनाया है जो संस्कृत शब्दकोश है। आप संस्कृत में भी ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी मिलेगी। ये जो है अचीवमेंट है उत्तर प्रदेश के नाम पे। इसमें लगभग पच्चीस हज़ार संस्कृत शब्द हैं जिन जिनके अर्थ हिंदी तथा अंग्रेजी में दिए गए हैं। अगला है ऑनलाइन मंडी प्लेटफॉर्म ई नाम। तो प्रदेश के किसानों को अब अपनी उपज का अधिक से अधिक दाम मिल सकेगा, इसके लिए ऑनलाइन मंडी प्लेटफॉर्म ई नाम विकसित किया गया है। किसानों को पहली बार सीधे राष्ट्रीय स्तर पर बाजार उपलब्ध होगा व प्रतिस्पर्धा के कारण उन्हें अपनी उपज अधिक रूप से मिलेगी। मतलब जो है कुल मिला के इस पोर्टल के उपयोग से कोई भी किसान या व्यापारी चाहेगा तो वो राष्ट्रीय मंडी से जुड़ सकेगा और दूसरे राज्यों के किसानों से भी वो सीधे संपर्क में आ सकेगा। आगे कुछ कैबिनेट के महत्वपूर्ण फैसलों को डिस्कस कर लेते हैं, हालांकि इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं हैं जो आपसे पूछे जाएंगे। तो ग्राम पंचायतों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने को वन भूमि के प्रीमियम व लीज रेंट पे भुगतान से छूट दी जाएगी। सहारनपुर विकास प्राधिकरण जो घोषित किया गया था उसमें तैंतीस गांव और शामिल होंगे। अलीगढ़ में 660 मेगावाट तापी परियोजना की लागत जो है तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए बढ़ा दी गई है। और आगरा में आलू केंद्र के लिए दी गई ज़मीन की लीज डीड पर स्टाम्प और निबंधन शुल्क में छूट दे दी गई है। तो ये सभी जो है छोटे छोटे फैसले हैं कैबिनेट के, हालांकि बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण नहीं है। अभी तो सत्तावन जो है साइबर क्राइम थानों को मंजूरी दी गई है, लेकिन अभी एक और योजना लाई गई है कि जितने भी ज़िले हैं, क्योंकि अभी मंडल स्तर पर हर जगह साइबर थाना है, लेकिन जितने भी ज़िले हैं उत्तर प्रदेश के पचहत्तर के पचहत्तरों, उनमें सभी में जो है साइबर क्राइम थाना खोलने की उत्तर प्रदेश सरकार ने कवायद शुरू कर दी है।
देश की सबसे बड़ी दूसरी अर्थव्यवस्था उत्तर प्रदेश बन गई है। हालांकि अभी हाल ही में एक जो है संस्था है जिसका नाम है SOIC, एक्चुअल में एक पोर्टल है जो बाजार और अर्थव्यवस्था पर नज़र रखता है, उसने रिपोर्ट जारी की है। उसने बताया है कि उत्तर प्रदेश महाराष्ट्र के बाद दूसरे स्थान पर अब आ गया है और दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है और वो तमिलनाडु को पीछे छोड़ दिया है। तो यहाँ पर समझ लीजिए कि जीडीपी उत्तर प्रदेश की कितनी है। महाराष्ट्र की 15.7% योगदान देता है पूरे देश की जीडीपी में, उत्तर प्रदेश पूरे देश की जीडीपी में 9.2% का योगदान देता है, तमिलनाडु जो है 9.1% का योगदान देता है। प्रदेश में 13,372 करोड़ रुपए का विदेशी निवेश यानी एफडीआई आया है। अभी प्रदेश में जो कानून व्यवस्था में सुधार हुआ उसकी वजह से, तो सीधा सीधा आपसे जो है ये धनराशि ही पूछी जा सकती है। प्रदेश को एक ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाने की दिशा में जो कार्य चल रहे हैं उनका कुछ संक्षिप्त विवरण दिया गया है और उनकी उपलब्धियां दी गई हैं। एसजीडीपी यानी स्टेट जीडीपी लगभग दोगुनी वृद्धि हो चुकी है अब तक 2016 से अगर देखा जाए। 2016-17 में ये 13 लाख करोड़ रुपए थी। अब ये डेटा महत्वपूर्ण है आर्थिकी के हिसाब से। 2023-24 में उत्तर प्रदेश की जो जीडीपी है वो 24 लाख करोड़ रुपए हो चुकी है। और वहीं पर प्रति व्यक्ति आय की बात करें तो उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति आय जो है वर्ष 2022-23 में कितनी है, तिरासी हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति है। जैसे हर साल जुलाई में बृहद पौधारोपण अभियान या वृक्षारोपण अभियान उत्तर प्रदेश में चलाया जाता है, उसी क्रम में 2024 का भी टारगेट सेट कर दिया गया है। जुलाई 2024 के पहले सप्ताह में 35 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य निर्धारित कर दिया गया है। तो लक्ष्य आपसे पूछा जा सकता है। उत्तर प्रदेश में 10 सालों में जो है 7 गुना बढ़े रिटर्न फाइल करने वाले। कौन से return? IT return, income tax return file करने वालों की संख्या 7 गुना बढ़ गई है। 2023 में 11.92 लाख लोगों ने आयकर रिटर्न यहाँ पर भरा है। रिटर्न फाइल करने के मामले में उत्तर प्रदेश अब देश में दूसरा सबसे बड़ा राज्य बन गया है। ये जो है उपलब्धि है जो पूछी जा सकती है। राम वन गमन मार्ग का विकास उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया जा रहा है, जो अयोध्या से चित्रकूट तक 210 किलोमीटर लंबा राम वन गमन मार्ग बनेगा। अब इसका मार्ग क्या होगा? राजापुर, मंझनपुर, श्रृंगवेरपुर धाम जो प्रयागराज में आता है, फिर आगे बढ़े प्रतापगढ़ आया, फिर सुल्तानपुर आया, फिर ये अयोध्या तक जो है। तो ये जो है पूरा जो है राजापुर कहाँ से, यानी चित्रकूट से शुरू होके और अयोध्या तक का जो है ये पूरा रूट डेवलप किया जाएगा और ये धार्मिक पर्यटन के लिहाज से डेवलप होगा। महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ पर बन, अभी हाल ही में उद्घाटन हुआ है इसका, तो इसका नाम आपसे पूछ सकता है कि ये एयरपोर्ट कहाँ पर है। ये अयोध्या में उद्घाटन हुआ इसका अभी 30 दिसंबर को।
और ये क्रियाशील हो गया है। अब इसकी कुल लागत है, कुल रनवे और बिल्डिंग की कॉस्ट, भूमि अधिग्रहण की कॉस्ट, ये जो है ज़्यादा पूछी जाने योग्य नहीं है। नव्य अयोध्या या नई अयोध्या, तो नई अयोध्या पहली सोलर सिटी के रूप में विकसित की जाएगी, जो बहुत दिनों से चर्चा में है। तो पूछा जा सकता है उत्तर प्रदेश की पहली सोलर सिटी कौन सी बनेगी, तो अयोध्या बनेगी। और ये एआई सिटी भी बनाया जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल एआई सिटी अगर पहला पूछा जाएगा कौन सा विकसित किया जा रहा है तो लखनऊ ही आपको बताना है। जब ये बन जाएगी तो ये भी आ जाएगा। अयोध्या में 100 वर्ष से में अधिक पुराने मंदिरों का पुनरुद्धार हो रहा है। 1487 एकड़ में ग्रीनफील्ड टाउनशिप यहाँ पर विकसित की जा रही है। तो दोस्तों इस तरह से आज हमने इस सेशन में उत्तर प्रदेश का दिसंबर का जितना भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स था वो कवर कर लिया है। इस वीडियो में बस आपको 2 से 3 बार अगर आप रिवाइज़ कर लीजिए तो आपको न नोट्स पढ़ने की ज़रूरत है, न कुछ याद करने की ज़रूरत है, न कुछ रटने की ज़रूरत है। सारे फैक्ट्स आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।